इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग बात करने वाले हैं vauld crypto प्लेटफॉर्म के ऊपर एक नया अपडेट आ चुका है, वोटिंग सिस्टम यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है प्रोरेटेड recovery के लिए और वेरिएबल recovery के लिए। तो ये ऑप्शन क्या है, कैसे आपको चूज आउट करना है, कब तक वोटिंग जो है यहाँ पे फिनिश होने वाली है और इस सभी स्कीम के अंदर जो आपको ऑप्शन मिले उन सभी का मतलब क्या है, सिंप्लीफाई वे के अंदर मैं आपको पूरा डिटेल के अंदर यहाँ पे एग्जाम्पल के साथ समझाने वाला हूँ, तो पूरा वीडियो यहाँ पे जरूर देखिएगा। तो गाइस पहले बात करते हैं हम लोग फॉर्म की, फॉर्म आपको सिंपली कैसे ओपन करना है। तो देखिए जैसे आप अपने vauld के अंदर सिंपली वेब के थ्रू यहाँ पे आप लॉगिन करेंगे, तो जैसे आप लॉगिन करेंगे तो गाइस आपको डैशबोर्ड के ऊपर ही इस तरह का एक नोटिफिकेशन यहाँ पे मिल जाएगा कि यहाँ पे वोटिंग जो है 17 जुलाई से स्टार्ट हो चुकी है और 21 जुलाई तक यहाँ पे चलने वाली है। तो गाइस सिंपली जैसे आप गो टू फॉर्म के ऊपर क्लिक करेंगे उस फॉर्म के ऊपर आप पहुंच जाएंगे। तो देखिए यहाँ पे अभी कोर्ट ने इस स्कीम को यहाँ पे अप्रूव नहीं किया। जैसे हम लोगों ने पिछले वीडियो के अंदर बात की थी कि vauld ने यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन दे रखे हैं और उसको कोर्ट के अंदर यहाँ पे जो है बेसिकली अप्रूव कराने के लिए एप्लीकेशन दे रखी है। तो उसकी जो हियरिंग की डेट है वो 4 अगस्त है, लेकिन vauld ने यहाँ पे क्या कर दिया है, एडवांस के अंदर जो है अपने यूजर से यहाँ पे वोटिंग लेना स्टार्ट कर दिया है, ताकि जैसे यहाँ पे कोर्ट उसको अप्रूव करे तो जो भी वोटिंग के यहाँ पे रिजल्ट्स आएंगे उसके बेसिस पे वो जितना भी पैसा वगैरह है वो यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट वगैरह करना चालू करे। तो देखिएगा इस बात करते हैं कि यहाँ पे क्या क्या चीजें जो है मेंशन की गई है। तो देखिए इस फॉर्म के अंदर बेसिकली आपको दो ऑप्शन प्रोवाइड किए गए हैं, वेरिएबल recovery track का ऑप्शन है और एक प्रोरेटेड recovery track का ऑप्शन है। तो देखिए जो वोटिंग सिस्टम यहाँ पे जो भी वोट नहीं करने वाले हैं तो जो वेरिएबल recovery track है उसके अंदर ऑप्ट इन का ऑप्शन नहीं है। मतलब अगर आपको वोटिंग करनी है, अगर आपको ये वाला ऑप्शन चाहिए तो आपको वोटिंग करनी करनी, करनी पड़ेगी। अगर आप ये वाला मान लीजिए वोटिंग वगैरह नहीं करते या let's suppose अगर आपको ये ऑप्शन नहीं चाहिए तो बाय डिफॉल्ट ही आपके साथ में ऑप्शन रहने वाला है। तो चलिए जानते हैं कि इन ऑप्शंस का यहाँ पे मतलब क्या है। तो चलिए इसको एग्जाम्पल के साथ में समझते हैं जो vauld ने अपने ईमेल के दौरान यहाँ पे जो है पूरा एक्सप्लेन किया हुआ है। तो फॉर एन एग्जाम्पल कि मान लीजिए जो टोटल क्लेम का अमाउंट है vauld के पास में वो 325 मिलियन डॉलर्स का है, ठीक है। अब मान लीजिए आपका खुद का एज ए पर्सनली जो क्लेम है वो केवल 1 मिलियन डॉलर्स का है। तो अगर आप यहाँ पे एक परसेंटेज निकालना चाहते हैं कि कितना परसेंटेज मेरा क्लेम का परसेंटेज बनता है, तो वो बनता है 0.31% अगेंस्ट the company. और vauld के पास में जो टोटल अभी राइट now जो लिक्विड असेट्स है वो 115 मिलियन डॉलर्स की है और आपका जो परसेंटेज होगा वो 0.31% का होगा। अब देखिएगा इस vauld ने यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दे रखे हैं। पहला जो ऑप्शन है वो सिंपली वेरिएबल recovery track का है और उसके अंदर भी ना दो सब ऑप्शन है, जो कि एक आरडीए का है, एक नॉन आरडीए का है, और जो दूसरा ऑप्शन है वो प्रोरेटेड ट्रैक का है। अब इसका मतलब क्या है, तो चलिए पहले हम लोग ऑप्शन वन को देख लेते हैं। तो जैसे मैंने बताया कि भाई ऑप्शन वन के अंदर भी दो सब ऑप्शन है, एक है कि आप आरडीए के अंदर पार्टिसिपेट करो और एक है आप नॉन आरडीए आरडीए वाला ऑप्शन चूज करो। आरडीए का मतलब क्या है, यहाँ पे सिंपली आपको बिड लगानी पड़ेगी। मान लीजिए आपका एक मिलियन डॉलर का क्लेम है, तो आप यहाँ पे चाहते हैं कि मैं vauld के ऊपर आपको ज़्यादा भरोसा नहीं रहा है, आप चाहते हैं कि अभी बस राइट नाउ मैं एक बिड लगाना चाहता हूँ और वो बिडिंग जो है मैक्सिमम 45% तक जा सकती है। मान लीजिए आपने vauld को कह दिया कि बस मुझे जो है 40% या 45% पैसा दे दो अपने एक मिलियन डॉलर का, बाकी मुझे पैसा नहीं चाहिए। तो vauld यहाँ पे आपका क्या करेगा, जो भी आप यहाँ पे बिडिंग करेंगे उसका जितना भी बिड आपका अप्रूव होगा उतना पैसा आपको मिल जाएगा और बाकी का जो पैसा है वो भूल जाओ। उसके बाद में सिंपली आप यहाँ पे एग्जिट हो जाओगे और आपका कंपनी के अगेंस्ट में कोई भी क्लेम, क्लेम वगैरह नहीं बचने वाला है। तो यहाँ पे सिंपली मतलब ये है कि आपके अभी तक जितने भी यहाँ पे क्लेम से अगेंस्ट द कंपनी, उसमें से आपको एक परसेंटेज सिंपली यहाँ पे डिसाइड करना है, कंपनी को बताना है कि मुझे सिंपली इतना पैसा चाहिए और बाकी का मैं भूल जाने के लिए यहाँ पे रेडी हूँ। तो देखिए यहाँ पे ऑब्वियसली बात है, जिसकी बिड यहाँ पे सबसे ज़्यादा कम आएगी उसको यहाँ पे पहले चांस मिलने वाला है। मान लीजिए किसी ने बिड लगाई पंद्रह परसेंट ही मुझे पैसा चाहिए, तो भाई उसको सबसे पहले पैसा दिया जाएगा कि ये ले भाई तू अपने पंद्रह परसेंट पकड़, बाकी के पैसे अपने भूल जा। तो गाइस इसके अंदर क्या होगा, vauld ने जो है पचास मिलियन यहाँ पे जो है डिसाइड कर रखे थे कि पचास मिलियन में से जो भी आरडी के अंदर पार्टिसिपेट वगैरह करेगा उनको पैसा दिया जाएगा। तो मान लीजिए अगर आपका एक मिलियन का क्लेम है और मैक्सिमम बिडिंग आप मान लीजिए आपने फोर्टी फाइव परसेंट लगा दी और फोर्टी फाइव परसेंट ही आपकी अप्रूव हो गई, तो चार लाख पचास हजार डॉलर आपको मिल जाएंगे, बाकी के पैसे आप अपने भूल जाओ। अब गाइस बात करते हैं दूसरे ऑप्शन की, जो फर्स्ट ही ऑप्शन का जो है सेकंड सब ऑप्शन है, वो है कि अगर आप आरडी के अंदर यहाँ पे पार्टिसिपेट नहीं करते, आपको vauld कंपनी के ऊपर पूरा भरोसा है कि कभी ना कभी मेरा पूरा पैसा यहाँ पे मिल जाएगा। तो गाइस यहाँ पे क्या होगा कि जो भी आरडीए के अंदर पार्टिसिपेट करेगा, पार्टिसिपेट करने के बाद में जो भी पैसा उनके पास में बचता है एज ए लिक्विड असेट्स, तो बाकी का जो पैसा होगा वो सिंपली जो भी यहाँ पे सब ऑप्शन जो सेकंड वाले होंगे यानी कि नॉन आरडीए वाले, उनको सिंपली यहाँ पे बांटा जाएगा। और उसके अंदर अगर मैं क्लेम का परसेंटेज यहाँ पे बताना चाहूँ तो vauld ने यहाँ पे सिंपली डिसाइड कर रखा है कि आपको अट्ठाईस परसेंट से लेकर इकतालीस परसेंट तक का मिल सकता है। तो ये जो परसेंटेज है कोई भी यहाँ पे पहले से डिसाइड नहीं कर सकता है, ये सिर्फ आपको एक रेंज दी गई है और ये टोटली डिपेंड करेगा कितने लोग यहाँ पे आरडी के आरडीए के अंदर पार्टिसिपेट करते हैं और उनको कितना पैसा मिल पाता है और उस पैसे में कितना पैसा यहाँ पे बच पाता है जो बेसिकली नॉन आरडीए वाले को यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। तो गाइस इस ऑप्शन के अंदर बस आपको एक बेनिफिट ये मिलेगा कि आरडीए के अंदर आपको ये बोला जा रहा था कि आप अपना क्लेम करो, बाकी का पैसा भूल जाओ। यहाँ पे ऐसा नहीं होगा, आपको इनिशियल जो भी पैसा मिलेगा उसके बाद में भी आपका जो है अगेंस्ट द कंपनी आपका आपका क्लेम वगैरह रहेगा। तो इनका जितनी भी इलिक्विड असेट्स है जो अभी बहुत जगह यहाँ पे फंसी वगैरह हुई है, तो वो जैसे लिक्विड के अंदर फ्यूचर के अंदर कन्वर्ट वगैरह होती है, बाकी का पैसा आपको मिलता जाएगा। और यहाँ पे रिकवरी के चांसेस आपके ज़्यादा है, लेकिन इसके लिए आपको काफ़ी ज़्यादा वेट करना पड़ सकता है। डेट्स की भी मैं बात करूँ तो दो हज़ार छब्बीस सत्ताईस भी यहाँ पे लग सकते हैं और vauld कंपनी के ऊपर एटलीस्ट आपको भरोसा होना चाहिए, तभी जाकर नौ जो नॉन आरडीए वाला ऑप्शन है उसके अंदर बेटर चांसेस है रिकवरी ज़्यादा होने के। और इसके अंदर गाइस ये चीज़ भी यहाँ पे साफ लिखी हुई है कि आपका यहाँ पे परसेंटेज इंक्रीज हो सकता है और वो टोटली डिपेंड करेगा कि आरडीए के अंदर कितने लोग यहाँ पे पार्टिसिपेट वगैरह करते हैं। तो गाइस अगर लेट सपोज आपका एक मिलियन डॉलर का जो यहाँ पे क्लेम था, तो आरडीए के अंदर जैसे हम लोगों ने देखा था 45 यानी कि चार लाख पचास हज़ार डॉलर हो गए। लेकिन जो अगर आप नॉन आरडीए वाला रूट यहाँ पे चूज आउट करते हो तो लेट सपोज आपको यहाँ पे जो है 28% से लेकर 41% तक का पैसा मिल सकता है। और अगर आप यहाँ पे अपना देखो, अपना परसेंटेज देखो बेसिकली, तो जो भी पैसा यहाँ पे बचता है कि अगर मान लीजिए 110 मिलियन का लिक्विड एसेट्स है उनके पास में, 50 मिलियन मान लीजिए बेसिकली यहाँ पे जो है आरडीए सेक्शन के अंदर चला गया, तो बाकी का जो 65 मिलियन बचा है उसमें से हार्डली आपको जो है दो लाख एक हज़ार पाँच सौ डॉलर के समथिंग यहाँ पे मिलने वाला है। यानी आपका इनिशियल जो भी परसेंटेज ऑफ द क्लेम होगा उसी परसेंटेज में आपको जो है बाकी बचा हुआ जो पैसा होगा उसमें से आपको पैसा यहाँ पे मिलेगा। अब गाइस बात करते हैं सेकंड ऑप्शन की। तो ये बात की हम लोगों ने फर्स्ट ऑप्शन और उसके अंदर भी दो सब ऑप्शन है कि आरडीए के अंदर जाना है या फिर नहीं जाना है। अब बात करते हैं सेकंड ऑप्शन की, जो उन्होंने एक नया ऑप्शन लेके आया था वो है प्रो रेटेड ट्रैक का, और उसी के लिए अभी राइट नाउ यहाँ पे वोटिंग वगैरह इन्होंने चालू कर रखी है। तो गाइस इस ऑप्शन के अंदर उन्होंने यहाँ पे सिंपली ये बोल रखा है कि यहाँ पे जो भी आपका परसेंटेज ऑफ द क्लेम होगा, जैसे हम लोगों ने देखा हमारा 0.31% का परसेंटेज ऑफ द क्लेम है और 115 मिलियन डॉलर जो इनके पास में लिक्विड असेट्स यहाँ पे पड़ी हुई है। तो गाइस यहाँ पे क्या होगा कि स्टार्टिंग के अंदर रफली आपको 36% का यहाँ पे इनिशियल क्लेम मिलने वाला है। यानी गाइस अगर लेट सपोज अगर 115 मिलियन डॉलर का यहाँ पे लिक्विड असेट्स है तो उसमें से तीन लाख पचपन हजार सात सौ पैंतीस डॉलर आपको मिल जाएंगे। और इसमें ऐसा नहीं होगा आरडीए की तरह कि बाकी का क्लेम भूल जाओ, नहीं, अगर फ्यूचर के अंदर वापस यहाँ पे जो है इलिक्विड असेट्स अगर लिक्विड के अंदर कन्वर्ट होती है तो बाकी का भी डेफिनेटली आपको पैसा मिलने वाला है। तो इनिशियली यहाँ पे आपको केवल 36% का यहाँ पे क्लेम मिलेगा और बाकी जैसे इलिक्विड असेट जैसे लिक्विड के अंदर कन्वर्ट होगी बाकी का पैसा आपको मिलता जाएगा। ठीक है, यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे आरडीए का जो अलग अलोकेशन दिया हुआ था, यानी कि 50 मिलियन डॉलर का उनका जो अलोकेशन था और जो नॉन आरडीए वालों के लिए पैंसठ मिलियन डॉलर का अलोकेशन था, उसके अंदर ऊपर नीचे हो सकता है। वो कैसे होगा कि लेट सपोज अगर मान लीजिए अभी राइट नाउ जो वोटिंग हो रही है उसमें जो 40% लोग हैं उन्होंने मान लीजिए प्रो रेटेड यहाँ पे ट्रैक को चूज कर लिया है, जहां पे उनको 36% का यहाँ पे क्लेम मिलने वाला है। तो ऑब्वियसली बात है जो आरडीए का अमाउंट होगा, जो 50 मिलियन डॉलर का जो अमाउंट था उसका केवल 60% यानी कि 30 मिलियन केवल आरडीए वाले को मिलने वाला है। तो इससे जो ये रेशियो के जो परसेंटेज है वो काफी ज्यादा ऊपर नीचे होने वाले हैं। तो देखिए अगर मैं सिंपली तरीके से यहाँ पे समराइज करूं, अगर आपको यहाँ पे vauld के ऊपर बिल्कुल भी भरोसा नहीं है, अमाउंट बिल्कुल छोटा सा है, बिल्कुल कम है, आप गंवाने के लिए यहाँ पे रेडी है, तो बेस्ट ऑप्शन तो यही है कि यहाँ पे सिंपली जो है आप आरडीए के अंदर यहाँ पे पार्टिसिपेट करो, एक यहाँ पे बिडिंग लगाओ और जितना भी आपको पैसा मिल सकता है वो लेके यहाँ पे सिंपली कंपनी से निकल जाओ, ताकि फ्यूचर में अगर आपको कोई भी जो है यहाँ पे मगजमारी ना हो, ना ही कोई आपको वेट करना पड़े। मैक्सिमम स्टार्टिंग के अंदर जितना आपको क्लेम मिल सकता है वो लेके यहाँ पे आप सिंपली निकल सकते हो। और इससे होगा भी ये कि राइट नाउ अभी जो यहाँ पे पैसा जो डिस्ट्रीब्यूट होने वाला है ऑलमोस्ट अगस्त के अंदर जो स्टार्ट हो जाएगा वो इनिशियली जो है आपको यहाँ पे सबसे पहले मिलने वाला है। गाइस अगर लेट सपोज अगर आपको vauld के ऊपर डेफिनेटली पूरा भरोसा है कि यार कभी ना कभी तो मेरा पैसा यहाँ पे सिंपली तरीके से रिकवर हो जाएगा, तो फिर आप यहाँ पे जो है बेसिकली प्रो रेटेड जो ट्रैक है उसको चूज आउट कर सकते हो, या फिर सिंपली जो नॉन आरडीए वाला ऑप्शन है उसको सिंपली आप तरीके से यहाँ पे चूज आउट कर सकते हो। और गाइस वोटिंग करना बड़ा ही आसान है। जैसे आप अपने अकाउंट के अंदर लॉगिन करोगे, इन दोनों में से आपको एक ऑप्शन चूज आउट करना है।
साथ में राइट नाउ यहाँ पे आपको one time conversion का भी ऑप्शन दे रहा है। इसका मतलब ये कि जितने भी करंटली आपके जो टोकन्स है उसको आप कन्वर्ट भी कर सकते हो कि लेट सपोज आपके पास में ऐसा कोई टोकन्स है जिसको आप कन्वर्ट करना चाहते हो, या सभी टोकन्स को मान लीजिए आप यहाँ पे जो है बिटकॉइंस के अंदर सिंपली कन्वर्ट करना चाहते हो, तो वो चीज़ भी यहाँ पे पॉसिबल है। और मैं आपको एक और चीज़ यहाँ पे बताना चाहूँगा, जो भी टोकन्स आपके कन्वर्ट होकर आपके वॉलेट्स के अंदर आएंगे, फिर यहाँ पे इस वॉलेट से आपको कहीं और वॉलेट के अंदर ट्रांसफर करने पड़ेंगे। तो भाई गैस फीस वगैरह के लिए भी यहाँ पे रेडी रहना, तो अपने पहले से जो है कैलकुलेट कर लेना कि बीटीसी के अंदर अभी राइट now gas फीस वगैरह क्या लग सकती है, क्या मेरी कॉस्ट लग सकती है, इथेरियम में क्या लग सकती है या दूसरे कॉइन्स के अंदर क्या लग सकती है। तो उस तरह से आपको कैलकुलेशन वगैरह करनी है। और अगर आप कन्वर्ट वगैरह भी करना चाहते हो तो उस तरह से आपको अपने कॉइन्स वगैरह को जो है यहाँ पे प्रॉपर तरीके से जिस भी, अ, अ, कॉइन्स के अंदर आप कन्वर्ट करना चाहते हो वो सिंपली तरीके से यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है। Guys hope you like this video, please subscribe channel. आप लोगों के लिए यहाँ पे कौन सा बेस्ट ऑप्शन है और आप कौन सा यहाँ पे सेलेक्ट करने वाले हैं, तो प्लीज गाइस मुझे भी यहाँ पे कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइएगा। Thank you guys, thank you very much.